संत कौन होंगे? लिपस्टिक लगा लो, आंख में काली लगा लो, चूड़ी लगा लो, पति खुश हो जाएगा। चार साल पहले इसको खाने के लिए पैसा नहीं था, तो पहले तो हम इनकी जांच चाहते हैं कि इनको चार साल में इतना पैसा कहाँ से आया। ये नेता और पूंजीपतियों के द्वारा हर चुनाव के पहले एक प्रोडक्ट किया जाता है, एजेंडा तय किया जाता है चुनाव के लिए। और चमत्कार करना ही था तो छियालीस लाख लोग मरे थे कोरोना में। फू बजो।
नमस्कार, Live Cities देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ निशा बारनवाल। बागेश्वर धाम वाले बाबा dhirendra shastri अब पटना पहुंच चुके हैं। ऐसे में देखा जा रहा था कि उनके आगमन से पहले ही बिहार की सियासत काफी गर्म थी। तो सोचिए अब पटना आने के बाद बिहार की सियासत का हाल क्या होगा। इसको लेकर सबसे पहले जाप सुप्रीमो Pappu yadav ने काफी कुछ आपत्ति जताई है और, और कहा है कि बागेश्वर बाबा ढोंगी है। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि चार साल पहले जिसके पास कुछ भी नहीं था, तो आखिर ऐसा कौन सा चमत्कार हो गया कि चार साल के बाद उनके पास इतनी संपत्ति आ गई। और भी काफी कुछ Pappu yadav ने निशाना साधने का काम किया है। पहले आपको सुनाते हैं कि क्या कुछ कह रहे हैं Pappu yadav.
बाबा का क्या मतलब? बाबा का मतलब क्या होता है? बाबा का मतलब होता है रामकृष्ण परमहंस, संत रविदास, कबीर, शिरडी के साईं बाबा, नानक, गुरु गोविंद, महर्षि जी, परशुराम, भगवान परशुराम। बाबा का संत का मतलब होता है विवेकानंद, संत का मतलब होता है लोरिक, सलहेश, संत का मतलब होता है वाल्मीकि, संत का मतलब होता है आचार्य श्री राम। संत का मतलब लाइजनर नहीं होता है। दो हज़ार चौदह में दो ठो दलाल लाइजनर थे ना, चंद्रशेखर सिंह जी के समय में लाइजनर थे ना, चंद सबसे बड़का घर ढुक्का चंद्रा स्वामी, वो भी संत। आसाराम बापू ने बाईस नब्बे लड़की के साथ बलात्कार किया, तेईस लड़की के साथ, वो भी संत, जिसको सुप्रीम कोर्ट ने ये कर दिया। नागपाल को जेल में बंद किया, वो भी संत। राम रहीम बलात्कारी मर्डरर, वो भी संत। संत कौन होंगे? लिपस्टिक लगा लो, आंख में काली लगा लो, चूड़ी लगा लो, पति खुश हो जाएगा, पत्नी खुश। ये चमत्कार करना है ना दुनिया में, तो पहले तो अपने भाई के बारे में इसको पता नहीं था क्या नाम है। और चार साल पहले इसको खाने के लिए पैसा नहीं था, तो पहले तो हम इनकी जांच चाहते हैं कि इनको चार साल में इतना पैसा कहाँ से आया, पहले तो इसकी जांच हो जाए। ये नेता और पूंजीपतियों के द्वारा हर चुनाव के पहले एक प्रोडक्ट किया जाता है, एजेंडा तय किया जाता है चुनाव के लिए।
उन्होंने आया बोला हम हिंदू हिंदू करेंगे। मैं कह रहा हूं कि नहीं, मैं सनातनी विचारों के व्यक्ति हैं और हम वसुधैव कुटुंबकम की बात करेंगे, मानव मानव एक हो की बात करेंगे, मानव का धर्म एक होने की बात करेंगे, एक चूल्हा एक चौका की बात करेंगे, सर्वधर्म समभाव की बात करेंगे, सार्वभौमिकता की बात करेंगे। ना हम हिंदू मुसलमान की बात करेंगे, ना सिख ईसाई की बात करेंगे, ना बैकवर्ड फॉरवर्ड की बात करेंगे, ना दलित को गरियाने की बात करेंगे, ना किसी बाभन भूमिहार को गरियाने की बात करेंगे। कंप्लीट हम संविधान जो कहता है उसकी बात करेंगे। और ये संविधान से इतर बात करता है, ऐसे लोगों को तो अपनी हमारी ज़मीन को देना ही नहीं चाहिए, इनको इजाज़त ही नहीं देना चाहिए। As a government, as a law, अंधविश्वास को पैदा करने वाले के खिलाफ केस है हमारे संविधान में। और जाति सूचक शब्द से यदि किसी को हम अछूत कहते हैं दलित को, उस पर भी केस है, इन्होंने बोला है। और तीसरी चीज, इसका भाई रिवॉल्वर लेकर के दलित को धमकाने गया तो तब इनको नहीं था। और चमत्कार करना ही था तो 46 लाख लोग मरे थे कोरोना में, फू बचो, बाढ़ में डेली लाखों करोड़ों, बिहार का बाढ़ से चमत्कार कर दो, मजदूर का पलायन रोक दो, बिहार की बेरोजगारी चमत्कार कर दो, गरीबी मिटा दो, पूरा का पूरा भारत का सेना हटा दीजिए, पैसा बचेगा हम लोग का। कहिए चाइना फू, पाकिस्तान फू, कर दो चमत्कार। जितना माफिया बलात्कारी दुराचारी लोग हैं इसको कहिए खत्म होने, कर दो चमत्कार। कहाँ दिक्कत है? चमत्कार करिए ना, हमको भी तो अच्छा लगेगा कि चमत्कार हो जाए, गरीब अमीर हो गया।
जैसा कि आपने Pappu yadav को सुना, इन्होंने साफ-साफ कहा कि ऐसे कोई बाबा नहीं होते हैं। बाबा तो वो होते हैं जैसे कि रामकृष्ण परमहंस हो गए, विवेकानंद हो गए और साथ ही साथ साईं बाबा हो गए। लेकिन ये बाबा जो बनते हैं ये सिर्फ चुनाव के तहत प्रोजेक्ट किए जाते हैं। चुनाव से पहले नेताओं के द्वारा और कहे तो विपक्षियों के द्वारा प्रोजेक्ट किए जाते हैं ताकि उन्हें चुनावी लाभ हो सके। साथ ही उन्होंने dhirendra shastri के द्वारा अर्जित की गई संपत्ति पर भी सवाल खड़ा किया और कहा कि क्यों उनके पास आखिर ऐसा कौन सा चमत्कार हो गया जो इतने कम समय में उन्होंने इतनी संपत्ति अर्जित कर ली है। देखा जाए तो आगे अभी उनका कार्यक्रम चलना है और ऐसे में बिहार की सियासत क्या-क्या रंग दिखाएगी ये भी देखने वाली बात होगी। इस खबर में इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहें Live Cities के साथ। अगर आप इस वीडियो को हमारे Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।